hindi kahani agairah wagairah, यह हिंदी कहानी है। एक बार की बात है, किसी गांव में जगत नाम का एक पंडित रहता था जो दोनों आंखों से अंधा था, जो गांव के बाहर एक झोपड़ी में रहता था। एक दिन उस गांव में एक सेठ के घर रसोई का आयोजन किया गया, जिससे आसपास के गांवों के कई पंडितों को भोजन का आमंत्रण दिया गया। और उस इसी प्रकार गांव के बाहर रहने वाले उस पंडित को भी भोजन का निमंत्रण देने के लिए सेठ ने अपने नौकर को भेजा। जब नौकर सेठ के घर पहुंचा तो उसने पंडित को आवाज़ लगाई तो पंडित घर से बाहर आकर बोला, कौन है भाई? नौकर ने अपना परिचय दिया और कहा कि आज गांव में सेठ के घर एक बड़ी रसोई का आयोजन किया जा रहा है और जिसमें आपको भी भोजन का निमंत्रण भेजा है सेठ जी ने। पंडित कहता है कि अच्छा, फिर तो मैं ज़रूर आऊँगा वहाँ। नौकर नौकर कहता है, हाँ पंडित जी ज़रूर, आप तैयार रहना, मैं आपको लेने आ जाऊँगा। ऐसा कहकर नौकर जाने लगा। नौकर मुड़ा ही था कि तभी पंडित फिर से बोला, अरे लेकिन ये तो तुमने बताया ही नहीं कि आज खाने में क्या क्या बनाया है। नौकर रुककर बोला, पंडित जी गांव के सेठ जी का प्रोग्राम है, कोई छोटा मोटा आयोजन थोड़े न है। आप चिंता न करें, सब कुछ है, बना बना जाएगा, बनाया जाएगा खाना में। पंडित, अरे मैंने तो बस ऐसे ही पूछ लिया, पंडित जी ने कहा। नौकर कहता है, आप चिंता न करें, वहाँ सब कुछ मिलेगा खाने में, हलवा, पूरी, सेव, नमकीन, मिठाई, बर्फी अगैरह वगैरह। पंडित जी कहते हैं, हाँ हाँ मुझे मालूम था कि ऐसा ही कुछ होगा, मैं वहाँ पहले भी खा चुका हूँ। नौकर के जाने के बाद जगत पंडित मन ही मन सोचने लगा कि यार वो सब तो ठीक है, परंतु ये अगैरह वगैरह क्या है, यह अब भी समझ नहीं आया। यह तो कोई नया पकवान लगता है इस बार। अगर ऐसा है तब तो ज़रूर जाऊंगा इस बार, देखूं तो सही कैसा लगता है अगैरह वगैरह। शाम होने पर सेठ का नौकर पंडित को खाने पर ले आया और पंडित को एक पंगत में बैठा दिया। पंडित की जिज्ञासा अब और ज़्यादा बढ़ने लगी कि आज तो मज़ा आ जाएगा नया पकवान अगैरह वगैरह खाकर। पंडित ये सब सोच ही रहा था कि तभी दौना पतल लग गए और भोजन परोसा जाने लगा।
अब पंडित की स्वानेंद्रियां जाग उठी। अब जैसे ही पतल में कोई पकवान रखा जाता, पंडित तपाक से उसे छूकर यह जानने की कोशिश करता कि वह क्या है और सोचता, अच्छा ये तो रसगुल्ला है, अरे ये तो मिठाई है, हाँ ये तो बर्फी है, ये सब तो मैं कई बार खा चुका हूँ, मुझे तो बस वो मिल जाए। अब सबसे पहले तो मैं उसे ही चखूँगा और बाकी सब बाद में। धीरे धीरे पतल भरती गई और पंडित इसी तरह सभी पकवानों को उत्सुकता से जांचता रहा, परंतु उसे अब भी इंतजार था उस अनजान और मायावी चीज का जिसके लिए वो आज पूरा दिन भर नमक का पानी पीकर अपनी भूख को बढ़ाता रहा। आखिर कब आएगा वो अगैरह वगैरह, मेरी पूरी पूरी पतल भर चुकी है अब तो, पंडित मन ही मन सोचते हुए कहता है। तभी किसी की आवाज़ आई कि भोजन शुरू किया जाए। तभी अरे ये क्या, अभी तो मेरा तो ओ कब लाओगे, पंडित जोर से बुदबुदाने लगा। अरे कहीं ऐसा तो नहीं कि किसी ने जल्दबाजी में रख दिया हो इधर उधर। पंडित अपने दोनों हाथों से उसे ढूंढने लगा। तभी उसने पत्तल के बाहर एक गोल गोल चीज यानी गोल पत्थर था को छुआ तो मन थोड़ा शांत हुआ। हाँ यही शायद होगा। और कितने मूर्ख लोग हैं, खाने की चीज को भी ऐसे ही रख जाते हैं। अब पंडित उस गोल चीज को पाकर बहुत खुश था। तभी उसने सोचा कि ये सब व्यंजन तो मैं बाद में खाऊंगा, पहले इसका स्वाद लिया जाए कि लगता कैसा है और कैसा स्वाद है इसका। तभी पंडित ने उस अद्भुत चीज को उठाया और जैसे ही मुंह में दबाया तो अरे ये क्या, इतना भारी और कठोर। पंडित ने फिर जोर से दांतों में दबाया तो इस बार मुंह से जोरदार आह निकल पड़ी। अरे भगवान, कितना सूखा हुआ है ये, कैसे खाया जाए इसे, इसे तो दांतों से तोड़ना भी मुश्किल है, अब क्या करें इसका।
तभी पंडित को एक उपाय सूझा, लगता है इसे फोड़ना पड़ेगा, हो सकता है इसके अंदर कोई गुठली जैसा आइटम निकले। तभी पंडित को लगा कि सामने कोई दीवार है और शायद उसे टकराने पर उसका वो अगेरा वगैरह फूट जाए। और तभी उसने आओ न देखा ताव और सामने दीवार समझकर दे मारा जोर से कि तभी सामने से किसी के जोर से चिल्लाने की आवाज़ आई, आह फट गया रे मेरा तो। सामने पंगत में बैठा हुआ आदमी दर्द से चिल्ला उठा, क्योंकि पत्थर की जोरदार चोट से उसका सर फूट गया था। तभी पंडित गुस्से में बोला, ओए खाना मत, मेरा ये आइटम है, फूट गया तो ला वापस दे दे मुझे। पंडित को लगा कि उसका अगैरा वगैरह फूट गया है। तभी सामने वाला आदमी भयंकर गुस्से में होकर बोला, हाँ जरूर, रुको महाराज अभी देता हूँ आपको। और फिर सामने वाला आदमी टूट पड़ा उस पंडित पर। अंत में तो मित्रों, ये कहानी अगेरा वगैरह मज़ेदार कहानी हिंदी में है। आपको अगर अच्छी लगी हो तो इसे अपने दोस्तों में भी शेयर करें और इसको पढ़कर आपको कितना मज़ा आया हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और साथ ही ये भी बताएं कि आगे आप किस तरह की कहानियाँ पढ़ना चाहते हैं। दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा दें, जिससे कि जो भी वीडियो हम अपलोड करें सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अब हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे।